Hello friends, Indian Desi food में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी स्टफ्ड aloo sandwich. फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी है। आप इस सैंडविच को कभी भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो उबले हुए आलू हम लिए हैं मीडियम साइज़ का, पाँच है। इसको हम ग्रेटर पर इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। अब पाँच से छः हम ब्रेड से बनाएँगे। तो इस तरह से हम ग्रेट कर लिए हैं। चूल्हे पे रखे हैं पैन, उसमें एक टेबल स्पून हम तेल डालेंगे। और तेल डाल के इसको गर्म होने दें। इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च और एक प्याज। प्याज हरी मिर्च को कुछ सेकंड के लिए हम भूनेंगे। इसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, दो पिंच काली मिर्च का पाउडर डाल के कुछ सेकंड के लिए इसको भी भूनेंगे। उसमें जो ग्रेट किया हुआ आलू है उसको डाल के अच्छे से हम एक से डेढ़ मिनट मसाले के साथ हम भूनेंगे। तो चूल्हा ऑफ कर दिए हैं, इसको हम ठंडा होने देंगे। अब ब्रेड पे लगाएंगे हम tomato sauce, green chilli sauce लगा करके उस पर से जो आलू का हम मसाला तैयार किए हैं उसको अच्छे से फैला के लगा दें। इधर दूसरा हम स्टफिंग तैयार करेंगे। प्याज है, काला नमक है, हाफ टी स्पून चीनी है और दो टेबल स्पून हम दही रखेंगे। और दही डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दें। अब मिक्स करके जो हम ब्रेड पे आलू का मसाला लगाए हैं उसके ऊपर से इसको फैला के अच्छे से आप लगा दें। इस तरह से पूरे में फैला के लगा के ऊपर से जो ब्रेड है स्लाइस बचा हुआ उसको हम इस पर से रख के हल्के हाथ से आप प्रेस दे के इसको, ज़्यादा प्रेस दे के नहीं करना है, सेकना है, नहीं तो जो मसाला है अंदर से निकल जाएगा। इधर चूल्हे पे रखे हैं पैन, पैन में घी या बटर डाल के आप इसको मीडियम फ्लेम पे सेके उलट पुलट करके अच्छे से इसको क्रिस्पी होने तक हमको सेकना है। हल्के हाथ से इसको स्पैचुला से प्रेस देते रहें जिससे थोड़ा सा ही चिपक जाए। तो एक बैच हम निकाल लिए हैं, जो दूसरा ब्रेड है उसको भी हम इसी तरह से सेक लेंगे। तो बटर या घी नहीं है तो आप रिफाइंड डाल के भी इसको सेक सकते हैं। तो दही और प्याज, चीनी, नमक डाल के जो इसका फ्लेवर आता है दही में का, जो स्टफिंग हम तैयार किए हैं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस तरह से इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और एक तेज़ नाइफ से इस तरह से आप कट कर लें। तो आप इसको बच्चे के लंच बॉक्स, सुबह के ब्रेकफास्ट में, शाम के स्नैक्स में भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।